उत्रप्रदेश की योगी सरकार जहाँ पर तमाम दावे किये जाते हैं कि सुरक्षा की पुक्ता इंतिजाम है वहाँ पर अगर बीजेपी नेता के घरवाले ही ना सुरक्षित हो तो आप क्या कहेंगे नमस्कार बहुत स्वागत है आपका यूबी तक में मैं हूँ आपके साथ गणाशिश श्रवास्तो आप देखना हमारा खास कारक्रम दबे क्राइम स्टोरी पूर जिलादेश के भतीजे विजय नारायन सिंग की मौके पर ही मौत हो गई जबकि दूसरा यूबग कम भी रूप से खायल हो गया बदमाश वारदात को अंजाम देकर पराण हो गई मौके पर पहुची पुलिस के मुताबिक सभी साथ बैट कर पाजी कर रहे थे जुसमें बिजनस को लेकर विवाद हो गया और इस घटना को अंचाम दे दिया गया दरसा सोतानपुर में रविवार की देशाम बाई सवारी बदमाश ने कोतवाली नगट ठानाक शेत्र के दरियापूर दिराहे के पास पल्लवी बार में भाजपा के पूर जिलाधेक्ष गिरीश नारायण सिंग के भतीजे और भाजपा युवा मोचा के जिलाधेक्ष चन बताया जा रहा है मृतक विजे नारायण का साथी और प्रत्यक्ष दर्शी बल्लू और पुलिस अदिक्षक सुमीन बर्मा की माने तो सभी लोग बैचकर एक साथ पाजी कर रहे थे कि अचनक अंबेटकर नगट जिले के महरुआ इलाके के रहने वाले अजय सिंग गोली मार दी जिसे उसकी मौके पर हिमोत हो गई आपको बता दे कि मृतक विजे नारायट सेंग सुल्तानपुर में चर्चित डॉक्टर घंशान तिवारी हत्याकांड में आरूपित था अभी हाली में विजे नारायट जेल से जमानत पर बाहर आया था घटना की जानकारी के बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने चुना शुरू करती है पूरे मामले पर पित्रेक्ष दर्शी मृतक के साखिल का क्या कुछ कहना है पहले आपको बहुत सुनवाते हैं क्या गटना हो जी गटना किसमाराए पहले पाद में अनुज खूल जी को अनुज तो अनुज सर्माजी को पुलिस क्या कुछ कह रहे चले वोगी सुनबा देते आपको आज थाना कोतवाली नगर छेत्र में विजय नरायन सिंग और उनके साथी जब पार्टी कर रहे थे उसी बीच पार्टी करने बादों के लोकों के जगड़ा हुआ किसी बात को लेके और सुत्र के मताबिक एक विक्ति इसका नाम अजय सिंग उसने इस विक्ति को विजय नरा गया है छे पुलिस टीम गढ़ित कर दीगी है लगातर करवाई हो रही है पुलिस को कुछ important footage मिले हैं उसके साथ साथ और इस दो वेक्ति को हिरासत में ले लिया है आवशक करवाई की जा रही है इसमें सक्तिसक करवाई की जाएगी धन्यवाद जरा सोच कर देखिए कि उत उत्तप्रदेश में इस तरीके की घटनाए सामने आती रहेंगी और उससे बड़ा सवाल यहां पर ये खड़ा होता है कि अगर उत्तप्रदेश सरकार में भाच्वा के नेता की घरवाले ही नई सुरक्षित हैं तो आम जलता क्या उमीद करें इन तमाम सवालों के साथ आप से भी कहना चाहेंगे कि अगर आपका असपास के लाके में को ऐसी बड़ी घटना होती है जो कि क्राइम की बड़ी ख़बर बन सकती तो मैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा हम उसकी तर तक जाएंगे उसके बाद में उसे ख़बर के तौर पर आप तक जरूर पहु झाल